हिंदू धर्म में हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि से शुरू होकर अनंत चतुर्दशी तक गणेश महोत्सव मनाया जाता है। दस दिन तक चलने वाले इस त्योहार में शुभ मुहूर्त के दौरान घर के मंदिर या पूजा पंडालों में गणेश जी की मूर्ति स्थापित की जाती है। गणेश जी की श्रद्धापूर्वक पूजा अर्चना होती है। इसके बाद दसवें दिन यानी अनंत चतुर्दशी के दिन गणेश जी की मूर्ति को विसर्जित किया जाता है। देश भर में गणेश चतुर्थी बड़े ही जोश और उत्साह के साथ मनाया जाता है। इस साल गणेश चतुर्थी का शुभ मुहूर्त, मूर्ति स्थापना का शुभ योग और पूजा विधि जानते हैं। गणेश चतुर्थी का शुभ मुहूर्त वैदिक पंचांग के अनुसार इस साल भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि की शुरुआत 18 सितंबर को दोपहर दो बजकर नाइन मिनट पर होगी और 19 सितंबर को दोपहर तीन बजकर तेरह मिनट पर समाप्त होगी। उदया तिथि के अनुसार इस साल 19 सितंबर को गणेश उत्सव का आरंभ होगा। वहीं 28 सितंबर को अनंत चतुर्थी के दिन गणेश जी की मूर्ति विसर्जित की जाएगी। मूर्ति स्थापना का शुभ समय इस साल 19 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर सात मिनट से दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक गणेश स्थापना का शुभ मुहूर्त बन रहा है। इस शुभ योग में आप भी बड़े धूमधाम से गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कर सकते हैं। गणेश चतुर्थी पर शुभ योग इस साल गणेश चतुर्थी पर यानी 19 सितंबर 2023 को कई शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन दोपहर एक बजे तक स्वाति नक्षत्र का भी शुभ योग रहेगा। इसके बाद विशाखा नक्षत्र भी रात तक रहेगा। गणेश स्थापना की पूजा विधि गणेश चतुर्थी के दिन सुबह जल्दी उठें, स्नान करें और साफ कपड़े पहने। घर का मंदिर साफ कर लें। एक चौकी पर लाल रंग का कपड़ा बिछा दें। अब शुभ मुहूर्त में पूर्व या उत्तर दिशा में गणेश जी की मूर्ति स्थापित करें। गणेश जी की प्रतिमा के बगल रिद्धि सिद्धि को स्थापित करें। अब गणेश जी को हल्दी, दूर्वा, इत्र, मोदक, चंदन, अक्षत समेत सभी पूजन सामग्री चढ़ाएं। गणेश जी को धूप दीप दिखाएं और गणेश जी के साथ सभी देवताओं की आरती उतारें। पूजा के पश्चात गणेश जी के मंत्र ओम गम गणपतये नमः का जाप कर सकते हैं।